देखिए, झारखंड का विधानसभा का चुनाव संपन्न हुआ और आज काउंटिंग है और शुरुआती दौर में तो बैलेट पेपर्स का काउंटिंग होती है, फिर जो ई वी एम टेबल्स पे जाती हैं, खुलती हैं, उसके नतीजे आते हैं। लेकिन शुरुआती दौर में ही ऐसा लग रहा है कि टक्कर है और कांग्रेस पार्टी की बढ़त है और सरकार बनाने के नज़दीक होगी।
सर, आज सत्याग्रह पर बैठने वाली है पूरी कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और तमाम आपके सब नेता बैठेंगे, क्या संदेश आप लोग आज देना चाह रहे हैं?
देखिए, कांग्रेस पार्टी आज राजघाट बापूजी की समाधि पर साइलेंट धरना देंगी और जिसमें हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी जी और राहुल गांधी जी राहुल गांधी जी के अलावा हमारे राष्ट्रीय महासचिव श्रीमती प्रियंका गांधी जी वो वहाँ पर शामिल होंगे। और जो देश में हालात चल रहे हैं सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बाद और एन आर सी का जिस तरीके से पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में गृह मंत्री जी ने खुल के कहा था कि एन आर सी आ रही है, एन आर सी आ रही है, तो इसमें शक शुबे की बात नहीं है। हालांकि कल रामलीला मैदान में प्रधानमंत्री जी ने अवश्य कहा कि एन आर सी का तो कहीं जिक्र ही नहीं है, डिटेंशन कैंप पूरे हिंदुस्तान भर में कहीं भी नहीं है, लेकिन आसाम में एन आर सी लागू है, वहाँ डिटेंशन कैंप है। जो कारगिल लड़ाई के हीरो उनमें डिटेंशन कैंप में ही उनका पूरा परिवार है। तो प्रधानमंत्री जी आ, को सही सूचना नहीं है या जानबूझ के झूठ बोल रहे हैं, ये अपने आप में दुर्भाग्यपूर्ण है। और आज एक गांधी जी के रास्ते पर चलते हुए शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन हो, विरोध हो इस कानून का पूरे देश भर में, लेकिन तनिक भी उसमें हिंसा ना हो और अपने सत्य के ऊपर अडिग हैं, सत्याग्रह इसको मानिए और उसी के लिए आज ये धरना है।
सर, एक और बड़ी बात है, वो है एन आर सी को लेकर। प्रधानमंत्री ने रैली में ये भी कहा कि एन आर सी एक स्टेज पर भी डिस्कस नहीं हुई है, ना ही पार्लियामेंट में ना ही कैबिनेट में। तो ये मिस इन्फॉर्मेशन कांग्रेस और अर्बन नक्सल्स क्यों फैला रहे हैं, लोगों को बरगला रहे हैं? इनको ऐसा नहीं करना चाहिए और लोगों को उनके झांसे में नहीं आना चाहिए।
देखिए, प्रधानमंत्री जी देश के प्रधानमंत्री हैं, हमारे भी प्रधानमंत्री हैं। कल रामलीला मैदान पे कितना झूठ बोला उसका अंदाज लगाया जा सकता है। तो कि एन आर सी किसी भी स्टेज पे कहीं भी चर्चा ही नहीं है। चुनाव प्रचार में तो निरंतर इनके नेता सब लोग झारखंड में भी इसके बारे में चर्चा कर रहे थे। इनके गृह मंत्री जी अमित शाह जी पार्लियामेंट के दोनों सदनों में खुल के ताल ठोक के उन्होंने कहा एन आर सी आ रही है, एन आर सी आ रही है। वो क्या कह रहे थे तब तो प्रधानमंत्री जी गृह मंत्री जी को बधाई दे रहे थे कि इतने शानदार आपने पार्लियामेंट में भाषण दिया है, मुबारकबाद हो। और तब ये नहीं कहा कि एन आर सी का मुद्दा क्यों उठाया, एन आर सी तो जिक्र ही नहीं हुआ है। कहते हैं कि डिटेंशन कैंप पूरे देश भर में कहीं भी नहीं है, एक भी नहीं है, हमने देखा ही नहीं, सुना ही नहीं है। और आसाम में डिटेंशन कैंप बने हुए, आसाम में तो कारगिल वार हीरो और उसका परिवार वहां डिटेंशन कैंप में है। तो प्रधानमंत्री जी ने जो भी कुछ बोला दुर्भाग्यपूर्ण है, गलत बोला, झूठ बोला। और एन आर सी को जगह जगह जाके बता रहे हैं। तीन दिन पहले भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारी राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा जी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस रूप में सार्वजनिक रूप से कहा था कि हम एन आर सी भी लेके आ रहे हैं। तो क्या सभी झूठ बोलेंगे? इनके भारतीय जनता पार्टी के कार्यकारी राष्ट्रीय अध्यक्ष भी झूठ बोलेंगे, गृह मंत्री जी भी झूठ बोलेंगे? मैं समझता हूं कि वो सही बोल रहे थे, प्रधानमंत्री जी ही सही नहीं बोल रहे थे।
सर, Uttar Pradesh के अंदर भी लगभग अठारह लोग मारे गए हैं इस पूरे वायलेंस के अंदर। पुलिस कह रही है कि पुलिस की फायरिंग में कोई नहीं मारा गया है, इस बात की जांच आगे करी जाएगी। प्रियंका गांधी ने भी बिजनौर के अंदर उन परिवार वालों से जाके मुलाकात करी जिनके घर के लोग मारे गए हैं इस पूरे वायलेंस के अंदर।
देखिए, जिस तरीके से आनन फानन में नागरिक संशोधन नागरिकता संशोधन बिल पास हुआ, कानून बना, और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने जगह जगह प्रचार करके और गृह मंत्री जी ने पार्लियामेंट के दोनों सदनों में ये बताया कि हम एन आर सी लेके आ रहे हैं, हम एन आर सी लेके आ रहे हैं, पूरे देश भर में तनाव, भय और आतंक का माहौल फैला और जगह जगह इसका विरोध हुआ, धरने प्रदर्शन हुए, Uttar Pradesh में भी हुए।
अठारह लोगों की जान जा चुकी है और उसमें हर एक में ये पुष्टि की है कि वो बुलेट इंजरी से डेथ हुई है, लेकिन वहाँ के डी जी पी पुलिस के द्वारा ये दावा किया जा रहा है कि बुलेट इंजरी से डेथ तो हुई है, लेकिन पुलिस की गोली से एक भी नहीं मरा। कितने आ, क्या कोई विश्वास करेगा? कोई विश्वास नहीं कर सकता। और मुझे खबर ये भी लोगों ने, कुछ लोगों ने बताया कि पुलिस के लोग अपने लाइसेंसी रिवॉल्वर जो अपना अलग से रखते हैं उससे फायर कर रहे थे। तो ये गंभीर एक इसका एस्पेक्ट है, इसकी हाई लेवल जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए। पूरी तरह से फेल रही है।